नमस्कार दोस्तों, मैं कृष्णमूर्ति आप सभी का स्वागत करता हूं Learning Mirror यूट्यूब चैनल में। दोस्तों एक सवाल मुझे कॉमन आ रहा था, मेरे होल्डिंग में जो शेयर्स हैं वो स्टॉक सेल नहीं हो पा रहे हैं, मैंने बहुत दिन से अकाउंट यूज़ नहीं किया है, मैंने मान लो तीन चार साल से अकाउंट यूज़ नहीं किया, तो इस कंडीशन में मुझे क्या करना होगा, कितने मुझे चार्जेस लगेंगे, कैसे मैं स्टॉक सेल कर सकता हूँ, सबका आंसर्स मैं आपको देने वाला हूँ। वीडियो देखते रहें, वीडियो अच्छा लगे कृपया लाइक करना, सब्सक्राइब करना और शेयर करना। सबसे पहले देख लें, ये जो है पोर्टफोलियो holdings है। यहाँ पे दोस्तों जो भी कॉर्पोरेट एक्शंस होगा आपका, या मतलब यहाँ पे मैक्स इंडिया का मैंने 3600 का Investment किया हुआ था, यहाँ पे मैक्स हेल्थ और मैक्स इंडिया मुझे दो शेयर्स आए हैं, 49 और 10 शेयर्स आए हुए हैं। 3000 का Investment था, 3600 का, अभी 13000 के आसपास वैल्यू हो रहा है इसका। तीन साल पुराना जो है इसका होल्डिंग है। यहाँ पे पीएनबी देखो ऑलमोस्ट 60% का लॉस दिख रहा है, 102 पे मैंने बाई किया था, बहुत ही कम रेट पे। तो यहाँ पे जो भी है, यहाँ पे मैं मुझे ये दोनों स्टॉक जो है निकालना है क्योंकि ऑलमोस्ट 300% का रिटर्न दे रहा है। तो मैं पहले आपको सेल करके दिखाता हूँ क्या इशू हो रहा है, कैसे आपको जो है इसको सॉर्ट आउट करना है। तो मैंने यहाँ पे मैक्स हेल्थ पे क्लिक किया। दोस्तों जैसे ही मैंने मैक्स हेल्थ पे क्लिक किया, यहाँ पे देखो आपको कुछ भी नहीं दिख रहा होगा, अब चिंता नहीं करनी है आपको। आपके मैंने Demat होल्डिंग स्टेटमेंट कैसे डाउनलोड करना है मैंने वीडियो बनाया हुआ है, लास्ट वीडियो जाके आप देख सकते हो, वहां पे ये आपको दिखता रहेगा। तो यहाँ पे मुझे एग्जिट करना है, मैंने एग्जिट पे क्लिक किया। होल्डिंग स्टॉक सेल करना होता है, सीएनसी रहने वाला है, मार्केट में ही करना है, मुझे रेगुलर ही रखना है, डे ही रखना है। मैंने स्वाइप टू सेल पे क्लिक किया और यहाँ पे देख लो एनएससी पे है, एनएससी पे है। मैंने स्वाइप टू सेल पे 256 का भी रेट चल रहा है। मैंने स्वाइप टू सेल पे इसको क्लिक किया, जैसे ही क्लिक किया यहाँ पे दे रहा है NSE is disabled on your account, you can activate this segment on console. तो मैं यहाँ बता रहा हूँ क्या करना है आपको, ओके कर दो। अब मैं बीएसई पे आता हूँ, मुझे बहुत से क्वेरी आया सर जी, मुझे सेम मैसेज आ रहा है। मैंने फिर सबको सेम किया, स्वाइप टू सेल पे क्लिक किया, BSE is disabled on your account, you can activate the segment on console. इसका मतलब क्या हुआ, ये अकाउंट जो है थ्री ईयर से इनएक्टिव है। इनएक्टिव मतलब कोई भी यूज नहीं हुआ है, ना फंड ऐड हुआ है, ना कोई स्टॉक बाई हुआ है, ना कोई स्टॉक सेल हुआ है। तो जो भी ब्रोकर होता है, अगर आप एक साल तक उस Demat अकाउंट में कुछ भी नहीं करते, ना फंड ऐड करते हो, ना स्टॉक बाय करते हो, एक स्टॉक ना सेल करते हो, कुछ भी ट्रांजैक्शन नहीं करते हो, तो आपका अकाउंट जो है डॉर्मेंट हो जाता है। डॉर्मेंट का मतलब सर मेरे पास जो Stocks हैं वो चले जाएंगे क्या, जो holdings में है? बिल्कुल भी नहीं। आपको फिर से जो है डॉक्यूमेंट्स अपलोड करना होगा एक्टिवेशन के लिए और कुछ नहीं करना। उसके बाद फिर से आप बाई सेल कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, समझ गए। सेम आपको इक्विटी में, सेम आपको कमोडिटी में साल में एक बार कोई भी छोटा सा गोल्ड या छोटा सा स्टॉक बाई और सेल कर देना है या फंड ऐड कर देना है कि अकाउंट आपका एक्टिवेट रहे। बिल्कुल कॉन्सेप्ट समझ में आ गया। अब मैं क्या करता हूं, यहाँ पे ओके कर देता हूं और मैं आपको एक चीज और बताता हूं। सर मैं मान लो तीन चार साल से अकाउंट होल्ड नहीं, यूज नहीं किया, तो क्या मुझे क्या कितना पैसा चार्ज देना होगा, नहीं देना होगा। मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ प्रोफाइल पे और यहाँ यहाँ पे मैं फंड्स पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैंने फंड्स पे क्लिक किया, यहाँ पे देखो दोस्तों माइनस फोर है। इसका मतलब क्या हुआ, इसके फंड में कुछ पैसे थे। Zerodha साल का 300 प्लस जीएसटी ऑलमोस्ट जो डिस्काउंट ब्रोकर हैं 360 रुपीज लेते हैं। तो मान लो तीन साल से अकाउंट इसका डॉर्मेंट है, तो मतलब ऑलमोस्ट इसका 1080 रुपीज लगा होगा, तो ऑलमोस्ट इसके पास 700 रुपीज होंगे, वो माइनस हो गया है। जो बाकी के पैसे थे वो उसके फंड्स में नहीं होंगे, तो यहाँ पे ये जो है माइनस दिख रहा है आपको। इसका मतलब क्या हुआ, ये Zerodha वाला का पैसा है, ये जब भी आप कोई स्टॉक सेल करोगे इतने पैसे वो माइनस करके रेस्ट पैसा जो है आपको यहाँ पे फंड्स में ऐड कर देगा। कॉन्सेप्ट क्लियर? या फिर मान लो मैं थाउजेंड रुपीज ऐड करता हूं तो ये पैसे जो है माइनस करके बाकी जो पैसा मुझे बचेगा वो यहाँ पे ऑटोमेटिक दिखने लगेगा। कॉन्सेप्ट आपका क्लियर हुआ कैसे क्या करना है। ऐसे ही आपको जो है फंड्स ऐड करना है, कुछ दिक्कत की बात नहीं है। जो एएमसी चार्ज है बस उतना ही लेती है। बहुत से पूछते हैं सर जी क्या मैं अकाउंट हो, स्टॉक होल्ड करता हूँ थ्री ईयर्स तक तो पर डे के हिसाब से चार्ज लगता है? बिल्कुल भी नहीं। जो भी एएमसी चार्ज है आपका पे करते रहें, आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली। अब अकाउंट कैसे एक्टिवेट करते हैं वो मैं बताने वाला हूँ। अकाउंट एक्टिवेट करने के लिए या तो आप सीडीएसएल का स्टेटमेंट डाउनलोड कर लें जो मैंने बताया हुआ है लास्ट वीडियो में, या सिक्स मंथ का बैंक स्टेटमेंट, या आपका सैलरी स्लिप जिसमें सील हो, कंपनी का मोहर हो, या फिर आपका आईटीआर या फॉर्म 16। ये सब डॉक्यूमेंट्स में कोई भी है आपका सिक्स मंथ का बैंक स्टेटमेंट सबके पास होता है, वो आप ले लेंगे। जहां पे आपका MICR code, IFSC code, आपका नाम, बैंक का नाम, अकाउंट नंबर, एड्रेस सब कुछ मेंशन्ड हो क्लियरली, तभी एक्सेप्ट करने वाले हैं वो। तो ये सब जो है डॉक्यूमेंट आप तैयार कर लें। मेरे पास जो है सीडीएसएल का होल्डिंग स्टेटमेंट है, तो मैं बता रहा हूँ कैसे आपको अकाउंट एक्टिवेट करना है। मैं फिर से बैक पे आ रहा हूँ, बैक पे आया, फिर से मैं आया हूँ पोर्टफोलियो पे, पोर्टफोलियो पे आया, यहाँ पे देखो मैंने कोई सा भी स्टॉक पे क्लिक किया आईडीएफसी फर्स्ट बैंक पे, और यहाँ पे मैंने एग्जिट पे क्लिक किया, यहाँ पे मैंने स्वाइप टू सेल पे क्लिक किया, यहाँ पे देखो एनएससी एरर आ रहा है, आपको कंसोल पे क्लिक करना है। जैसे आप कंसोल पे क्लिक करोगे आपका कंसोल जो है ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्रोम जो भी होगा, आप क्रोम पे मैं क्लिक कर रहा हूँ। यहाँ पे यहाँ पे आपको यूजर आईडी और पासवर्ड पूछ रहा होगा, पुट करके आप यहाँ पे लॉगिन कर दें। लॉगिन करने के बाद यहाँ पे पिन पुट कर देना, पिन है तो, और आपका सेंसर है तो सेंसर पुट कर देना, जो भी है पुट करके, या टीओटीपी है तो टीओटीपी पुट कर देना, पुट करके लॉगिन पे क्लिक कर दो आप। दोस्तों जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे देखो आपको मैनेज सेगमेंट आ रहा है, यहाँ पे एनएससी इक्विटी डॉर्मेंट दिखा रहा है। डॉर्मेंट मतलब आपने कुछ नहीं किया है, डॉर्मेंट दिखा रहा है, डॉर्मेंट दिखा रहा है, मतलब आपने कुछ नहीं किया है। आपको एक्टिवेट करना है, क्या करना है, एक्टिवेट here पे क्लिक करना है। यहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे पूछेगा कंटिन्यू विथ काइट, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पे यूजर आईडी और पासवर्ड फिर से पूछ रहा होगा, तो आप यूजर आईडी पासवर्ड पुट करके लॉगिन पे क्लिक कर देना। फिर यहाँ पे जो भी है आपका पुट करके कंटिन्यू का ऑप्शन पे क्लिक कर देना। तो दोस्तों नीचे आ जाना, सब कुछ यहाँ पर आएगा, प्रोसीड विद सेम डिटेल पे क्लिक करना है आपको। जैसे ही आप क्लिक करोगे NSE equity, BSE equity, F and O जो भी है यहाँ पे आप कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर दो, सब कुछ टिक करके कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक करोगे यहाँ पे पूछेगा इनकम प्रूफ, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। इनकम प्रूफ में देखो दोस्तों बैंक का छह मंथ का स्टेटमेंट है तो वो प्रूफ कर सकते हो, अपलोड कर सकते हो। आईटीआर कॉपी है आपके पास इनकम टैक्स रिटर्न का, वो आप अपलोड कर सकते हो। सैलरी स्लिप है विथ स्टैम्प एंड साइन जो भी कंपनी का है वो आप पुट कर सकते हो। फॉर्म 16 है तो वो पुट कर सकते हो। मेरे पास Demat होल्डिंग स्टेटमेंट है, मैंने सीडीएसएल से डाउनलोड किया है, सबसे आसान यही है। मैंने इस पर क्लिक किया, जैसे ही क्लिक किया चूज फाइल के लिए बोल रहा है, चूज फाइल पे क्लिक करो, जहां भी फाइल है वहां पे अपलोड कर दो इसको आप। दोस्तों इसके बाद जो है आप जो भी आपका इमेज है ये फाइल नहीं ले पा रहा है, इमेज ही ले रहा है, तो जो भी इमेज है आपका वहाँ पे क्लिक करके और यहाँ पे अपलोड कर देना। दोस्तों इमेज क्लिक करके यहाँ पे जो भी टिक का साइन है इस पे क्लिक कर देना और इसको अपलोड कर देना। दोस्तों अपलोड करने के बाद यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन आएगा, कंटिन्यू का ऑप्शन पे जो है आप क्लिक कर दें। दोस्तों इसके बाद आपको फटका डिक्लेरेशन जो है वो आपको करना होगा, उसमें बता देता हूँ क्या क्या है। आप सेम भर देना वहाँ पे। आपको पहला पूछेगा बर्थ सिटी, किस बर्थ कौन से सिटी में आपका बर्थ हुआ है, जो आपके आधार कार्ड पे होगा वही डाल देना है। बर्थ कंट्री पूछेगा, इंडिया पुट कर देना है आपका। Do you have any other country of tax residence, आपको नो पुट करना है वहाँ पे। इनकम स्लैब जो भी होगा पुट कर देना। सोर्स ऑफ वेल्थ जो भी होगा वहाँ पुट कर देना। पॉलिटिकल एक्सपोज हो तो यहाँ पे आप नॉट पॉलिटिकल एक्सपोज पे जो है टिक कर देना, मैं चूज कर लेना। नेटवर्थ जो भी होगा आज के डेट में ऑप्शनल है, वो आप पुट कर देना। मान लो मैंने वन लाख पुट किया, जो भी आपको पुट करना है पुट कर देना। नेटवर्थ डेट जो भी डेट होगा उस दिन का, आज का, वो आप डेट पुट कर देना। पर्सनल डिटेल्स में पूछेगा, मैरिटल स्टेटस जो भी है, आप सिंगल मैरिड हैं वो पुट कर देना। मदर्स नेम ऑलरेडी मेंशन होगा, मदर्स मैडन नेम मतलब सिंगल नेम पूछ रहा होगा तो फर्स्ट नेम जो भी होगा वो पुट कर देना। मदर लास्ट नेम पूछेगा, लास्ट नेम जो भी होगा मदर का वो पुट कर देना। और दो यहाँ पे बॉक्स आएंगे लास्ट में टिक करने के लिए, वो टिक करके कंटिन्यू के ऑप्शन पे क्लिक कर दो। आईपीवी पूछेगा दोस्तों, तो आईपीवी आपको करना होगा, यहाँ पे अलाउ करना है आपको आईपीवी में। दोस्तों आईपीवी में आपको अलाउ करने के बाद यहाँ पे आपको जो भी कोड होगा वो कोड आपको एक व्हाइट पेपर पे लिख लेना है और यहाँ पे आपको यहाँ पे कैप्चर का ऑप्शन दिख रहा है, कैप्चर के ऑप्शन पे क्लिक करना है आपको। तो वो मैं कर देता हूँ आपको, ऐसे ही करना है आपको। यहाँ पे देखो आईपीवी आएगा, यहाँ पे एक कोड लिखा होगा, कोड जो है आपको वहाँ पे व्हाइट पेपर पर लिख लेना है और यहाँ पे जो भी होगा कैप्चर यहाँ पे आ रहा है, कैप्चर ऑफ फेस आ रहा है आपका, यहाँ पे दिखा के आप कैप्चर के ऑप्शन पे क्लिक कर दो, समझ गए। तो ऐसे करके आपको एक्टिवेट करना है दोस्तों, आपको ऐसे ही करना है। करने के बाद सब कुछ जो है आपको, और कुछ भी वो एक्स्ट्रा मांगेंगे तो आपको एक मेल चलाएगा, मेल पे जो है अपडेट कर देना या फिर से जो है केवाईसी कर देना। जो वो जो बोलेंगे कि फेस आपका क्लियर नहीं है, ये क्लियर नहीं है, डॉक्यूमेंट क्लियर नहीं है, तो वो आप जो है कर देना। दोस्तों आपको ऐसे ही करना है, ट्वेंटी फोर आवर्स से लेकर सेवेंटी फोर आवर्स के बीच में जो है आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाएगा, सब कुछ सही रहा तो। तो दोस्तों मैं आशा करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो कृपया लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Trading और Demat अकाउंट लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, वहां पे जाके ओपन कर सकते हो। कुछ भी सहायता होता है नाइट को एट पी एम लाइव आता हूँ, वहां पे आके पूछ लेना। सारे social media site, Telegram, Instagram, Facebook, Twitter, जहां भी आपको Learning Mirror दिखे ज्वाइन कर लो। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।